दोस्तों, नॉर्थ कोरिया के रिश्ते दुनिया के बाकी देशों से बहुत ही सीमित हैं। नॉर्थ कोरिया में लोगों की आवाजाही भी बिल्कुल ना के बराबर है, क्योंकि उस देश पर तानाशाह किम जोंग का शासन है। किम जोंग की जिंदगी बहुत ही ज्यादा रहस्यमयी है। वो कब क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं, किससे मिलते हैं, ये कोई नहीं जानता। दोस्तों, नॉर्थ कोरिया एक ऐसा देश है जिसकी छवि उसके पड़ोसी मुल्कों को हमेशा खौफ में रखती है। वजह है नॉर्थ कोरिया के कानून और उसके तानाशाह किम जोंग की रहस्यमयी दुनिया। दुनिया के ज्यादातर देश नॉर्थ कोरिया को अलग थलग ही मानते हैं, लेकिन चीन और रूस से किम के रिश्ते किसी से भी छुपे नहीं हैं। हाल ही में किम अपनी रहस्यमयी ट्रेन से रूस पहुंचे थे। खबर यह है कि इस ट्रेन में उनकी डेली लाइफ के रूटीन किसी तरह से बाहर आ गए। अब किम के डेली रूटीन यानी कि उनकी दिनचर्या को कौन बाहर लाया इसके बारे में तो नहीं पता चला, लेकिन आपको बता दें कि किम जोंग को दुनिया बहुत अजीब मानती है। किम के सोचने का तरीका और किम के प्लान एग्जीक्यूशन करने का तरीका बाकी लोगों से बिल्कुल अलग है। किम सुबह करीब आठ बजे के आसपास अपना बिस्तर छोड़ते हैं। पहले किम के उठने का समय करीब सुबह छह बजे का था, लेकिन अपनी खराब सेहत के चलते अब वो सुबह आठ बजे के आसपास बिस्तर छोड़ते हैं। सुबह उठने के बाद किम को अपने पैरों में चप्पलें चाहिए होती है, जिसके लिए चार ब्रिटिश लड़कियां हमेशा उनके कमरे में रहती हैं। जब तक किम जोंग सोते हैं तब तक वो हर उस चीज का ख्याल रखती हैं जो कि किम को चाहिए होती है। अगर सोते हुए किम जोंग के शरीर से चादर हट गई है तो उस चादर को सही करने की जिम्मेदारी उन लड़कियों की ही है। और मजे की बात तो ये है कि किम के कमरे में ये लड़कियां सिर्फ नाम मात्र के कपड़ों में ही होती हैं। कभी-कभी तो किम के कहने पर इन्हें बिना कपड़ों के भी रहना पड़ता है, लेकिन ऐसा किम तभी करते हैं जब वो कुछ ज्यादा ही मूड में होते हैं। किम बिस्तर से उठने के बाद सबसे पहले अपनी बालकनी पर जाकर बाहर का मुआयना करते हैं। उसके बाद बाथरूम में फ्रेश होते हैं। किम फ्रेश होने में काफी टाइम लगाते हैं। अब ऐसा क्यों है इस बारे में हमें कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन फ्रेश होने के बाद करीब आधे घंटे किम अपने महल के पूल के पास अपने शरीर की मालिश कराते हैं। उसके बाद उनके क्रू की कुछ लड़कियां किम को नहलाती हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि किम जोंग ने हाल ही में अपने पैलेस के स्टाफ में बहुत बड़ा बदलाव किया है। इस बदलाव में किम ने अपने मेल स्टाफ को हटाकर उनकी जगह कुछ ब्रिटिश फीमेल्स को अपॉइंट किया है। किम ने ऐसा क्यों किया है ये किसी को नहीं पता, लेकिन जब से किम जोंग की तबीयत खराब हुई है तब से किम पब्स और बार्स में बहुत कम बार देखे गए हैं। इसलिए लोगों का मानना है कि शायद अब किम घर में ही अय्याशियां कर रहे हैं। दोस्तों, बता दें सुबह नहाने के बाद किम अपने हाथ से अपने कपड़े पहनते हैं और इस काम में उनकी बीवी उनकी मदद करती है। कपड़े पहनने के बाद किम अपनी डाइनिंग टेबल पर बैठते हैं। किम को खाना बहुत पसंद है, इसलिए वो सुबह ब्रेकफास्ट करने में 45 मिनट लगाते हैं।
इसी दौरान उनके ऑफिस के प्रोजेक्ट्स, उनके मंत्रियों द्वारा किए गए काम और उनके देश में जनरेट होने वाले रेवेन्यू और लॉस को एक कन्वर्सेशन के द्वारा कवर किया जाता है। किम जोंग अपने खाने की टेबल पर बैठकर ब्रेकफास्ट करने के साथ साथ केवल इस चीज को सुनते हैं और फिर लास्ट में अपने खास मंत्री को कुछ बताते हैं और फिर खाने की टेबल से उठ जाते हैं। आपको बता दें कि वैसे तो किम का डेली रूटीन कोई फिक्स नहीं है, वो कभी भी महल आ जाते हैं और महल की किसी भी नई लड़की के साथ अपने कमरे में चले जाते हैं। हाल ही में किम ने अपनी बीवी को नई लड़कियों के सिलेक्शन के लिए रखा है, मतलब कि किम को किस तरह की लड़की पसंद है और कैसी लड़की किम के बिस्तर पर अय्याशी के लिए होनी चाहिए, इस बात का चयन किम की बीवी करती है और वो लड़कियों को उसी हिसाब से ट्रेंड भी करती है। किम की बीवी की जगह पहले कोरियाई लड़की ये काम करती थी, लेकिन किसी कारणवश उस लड़की को हटा दिया गया। आपको बता दें कि किम के महल में या फिर किम के क्रू में जो भी व्यक्ति नौकरी करता है, तो जब वो नौकरी छोड़ता है या फिर उसे नौकरी से निकाला जाता है तो उसके बाद वो इंसान कहीं नहीं दिखता। लोगों का कहना है कि किम के चंगुल में फंसने के बाद इंसान को सिर्फ मौत ही मिलती है, फिर चाहे कोई कितना भी ईमानदार और वफादार ही क्यों ना हो। दोस्तों बता दें किम शुक्रवार को सुबह जल्दी तैयार होते हैं और नॉर्थ कोरिया के बड़े-बड़े स्कूल्स में विजिट करते हैं। किम एक बार में कई स्कूल्स को कवर करते हैं और वहां पर जाकर किम जोंग अपने लिए लड़कियां सिलेक्ट करते हैं। किम को जो भी लड़की पसंद आ जाती है उसे जबरदस्ती नॉर्थ कोरिया की सरकार में किसी न किसी काम के लिए अपॉइंट कर लिया जाता है और उसके बाद उनकी असली ट्रेनिंग शुरू होती है। और ये ट्रेनिंग होती है उनको सेक्स स्लेव बनाने की, और ये सारा काम किम की बीवी Ri Sol Ju के द्वारा किया जाता है। इस काम में ना जाने कितनी ही लड़कियां मर जाती हैं, क्योंकि इन लड़कियों की उम्र करीब करीब 16 से 20 या फिर 21 साल के बीच होती है। कुछ खुफिया सूत्रों के मुताबिक किम जोंग संभोग से पहले कुछ दवाओं का उपयोग करते हैं जो कि इतनी ज्यादा असरदार होती हैं कि कई बार किम के साथ संभोग करते वक्त लड़कियां तेज तेज चिल्लाने लगती हैं, लेकिन किम तब भी नहीं रुकते, जिसके चलते वो लड़कियां कई बार बेहोश हो जाती हैं। कहा जाता है कि किम जिस पोजीशन और जिस तरह से लड़कियों को संभोग करने के लिए कहते हैं, अगर कोई लड़की उस तरह से नहीं करती तो किम सीधा उसको जान से मार देते हैं और पूरे नॉर्थ कोरिया में उनके खिलाफ कोई नहीं बोलता। आपको बता दें कि किम द्वारा जो स्कूल्स विजिट किए जाते हैं ये अब तो काफी कम हो चुका है, लेकिन ये 2021 से पहले बहुत हुआ करता था और उस समय किम रोज स्कूल से करीब 20 लड़कियों को तो उठाकर महल में लाते ही थे, लेकिन अब ये सिलसिला काफी कम हो चुका है। किम स्कूल से लड़कियों को उठवाते हैं और उनके साथ अपनी मनमानी करते हैं। ये बात 2014 में सामने आई थी जब एक लड़की ने किम के चंगुल से भागने की कोशिश की थी और वो इसमें कामयाब भी हुई थी। British news channel Daily Star ने दावा किया है कि किम जोंग हर साल नॉर्थ कोरिया से 125 वर्जन लड़कियों को अपनी अय्याशियों के लिए चुनते हैं। कथित तौर पर इन लड़कियों को किम जोंग के प्लेजर स्क्वाड में शामिल किया जाता है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इन लड़कियों का चुनाव उनकी खूबसूरती और आकर्षण के आधार पर किया जाता है। ऐसा बताया जा रहा है कि चुनी हुई इन लड़कियों के साथ किम जोंग अपने महल में शारीरिक संबंध बनाते हैं।
British news channel Daily Star की रिपोर्ट में 30 वर्षीय कोरियन यूट्यूबर और लेखिका ऑनमी पार्क ने यह दावा किया है। ऑनमी के मुताबिक लड़कियों को चुनने में खूबसूरती के साथ राजनीतिक समझ को भी देखा जाता है। ऑनमी का दावा है कि प्लेजर स्क्वाड में शामिल करने के लिए उनका भी दो बार चुनाव हुआ, लेकिन पारिवारिक स्थिति के कारण उनको नहीं चुना गया। रिपोर्ट्स की माने तो ऑनमी 2014 में 13 साल की उम्र में ही नॉर्थ कोरिया से भाग गई थी। इसके बाद वो साउथ कोरिया और फिर अमेरिका चली गई। ऑनमी पार्क नाम की इस यूट्यूबर का दावा है कि एक बार लड़कियों का चयन हो जाने के बाद उनकी वर्जिनिटी चेक करने के लिए मेडिकल जांच कराई जाती है। परीक्षण के दौरान मामूली निशान जैसी छोटी से छोटी गड़बड़ी भी नजर आने पर उनका चुनाव नहीं किया जाता है। कठोर परीक्षण के बाद पूरे नॉर्थ कोरिया से केवल कुछ ही लड़कियों को राजधानी प्योंगयांग भेजा जाता है, जहां उनका एकमात्र उद्देश्य तानाशाह की इच्छाओं को पूरा करना होता है। चुनी हुई वर्जन लड़कियों को प्लेजर स्क्वाड में शामिल किया जाता है और उन्हें तीन अलग-अलग ग्रुप्स में बांट दिया जाता है, जिनमें से एक को किम की मालिश करने के लिए ट्रेन किया जाता है, जबकि दूसरे को गाने और डांस करने में ट्रेनिंग दी जाती है और तीसरे ग्रुप को तानाशाह और अन्य पुरुषों के साथ यौन संबंध बनाना होता है। ये एक पूरा प्रोसेस है जिसे करने में करीब करीब सात दिन लगते हैं। सात दिन के बाद लड़कियों को किम के पास भेजा जाने लगता है, लेकिन अभी पिछले कुछ समय से इन कामों पर रोक लगी हुई है क्योंकि किम की तबीयत में अचानक गिरावट देखी गई थी। सूत्रों की माने तो किम किसी यौन रोग से पीड़ित हैं और यही कारण है कि अब वो किसी भी लड़की के साथ नहीं देखे जाते हैं और ना ही किसी लड़की के साथ वो संबंध बनाते हैं। सेक्स पावर के टैबलेट की ओवरडोज और उसके साथ अल्कोहल कंज्यूम करने के कारण ऐसा हुआ है। डॉक्टर्स का कहना है कि अगर किम जोंग ने अल्कोहल को पूरी तरह से नहीं छोड़ा तो किम की मौत बहुत जल्द ही हो जाएगी। डॉक्टर्स ने किम को वसायुक्त चीजें खाने से मना किया है, लेकिन इसके बाद भी किम पिग और बीफ को अपने डेली के रूटीन में शामिल किए हुए हैं। दोस्तों, जब किम पूरे तरीके से स्वस्थ थे तो दिन भर के रूटीन के बाद किम अक्सर शाम के समय गाड़ियों में घूमते थे और नॉर्थ कोरिया के कुछ पॉश एरिया में शाम बिताते थे और रात में बाहर खाना खाते थे। लेकिन अब ये काम काफी दिनों से बंद है क्योंकि किम की पत्नी अब किम के साथ हर जगह आती जाती है और वो उनका पूरा ख्याल रखती है कि किम ऐसा कुछ भी ना करे जिससे उनकी तबीयत और खराब हो। खुफिया सूत्रों से इस बात का पता चला है कि कोरिया में एक फंक्शन के दौरान किम को चक्कर आए और वो गिर गए। इस दौरान वहां पर मौजूद कुछ फोटोग्राफर्स और वीडियोग्राफर्स ने किम की वीडियो बना ली, लेकिन किम के गार्ड्स ने उनसे कैमरा छीन लिया। किम का मानना है कि अब वो अपनी जिंदगी को बहुत ही ज्यादा प्राइवेट रखेंगे क्योंकि ज्यादा कैमरे पर आने से इंसान के हाव भाव और उसकी आदतों का पता चल जाता है। यही कारण है कि किम के बारे में सटीक जानकारियां मिलना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि किम के लिए इंसान के दिमाग में इतना डर भरा हुआ है कि कोई भी इंसान किम की जिंदगी से जुड़ी हुई कोई भी बात बाहर नहीं बोलना चाहता।
अब तो किम जोंग ने अपने लिए एक नया रूल बनाया है, जो कि किम के साथ साथ पूरे नॉर्थ कोरिया को भी मानना पड़ रहा है। असल में अब किम ने रात में सेक्स करने पर पाबंदी लगा दी है, क्योंकि किम का मानना है कि देर रात तक जागने से शरीर में बीमारियां होती हैं। इसलिए किम ने यह रूल बनाया है कि नॉर्थ कोरिया में कोई भी रात को सेक्स नहीं करेगा। अगर आप सोच रहे हैं कि रूल तो हर देश में बनते हैं पर वो रूल ज्यादा दिन फॉलो नहीं किए जाते हैं, तो आपको बता दें कि नॉर्थ कोरिया में ऐसा नहीं होता। वहां पर इस तरह के वियर्ड रूल्स बनते ही रहते हैं और उन्हें लोगों द्वारा पूरी ईमानदारी से फॉलो भी किया जाता है। तो दोस्तों ये है नॉर्थ कोरिया और किम जोंग से जुड़ी कुछ सीक्रेट बातें। आपको ये जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लें। धन्यवाद।